नमस्ते। आज हम लोग ये देखेंगे कि अगर दांतों में सड़न लग गई है तो उसका क्या ट्रीटमेंट होता है। सबसे पहले तो आप ये समझिए कि दांत तीन परतों से बना हुआ होता है, पहली, दूसरी और तीसरी। तो जो पहली परत है वो सफ़ेद रंग की होती है, दूसरी परत जो है वो पीले रंग की होती है और तीसरी परत जो है वो लाल रंग की होती है। तो ये जो पहली और दूसरी परत है ये निर्जीव होती है, माने कि डेड होती है। इसमें कोई भी संवेदना नहीं होती या इसमें कोई खून नहीं होता। तो जब सड़न सिर्फ पहली और दूसरी परत तक ही लगी हुई होती है तो क्योंकि ये परत निर्जीव है, हम इसको ड्रिल से कट कर सकते हैं। ड्रिल से इस परत को कट किया जाता है और वहाँ पे सीमेंट भर दिया जाता है। लेकिन जब सड़न तीसरी परत तक पहुँचती है, जहाँ दांत की नस होती है, जहाँ पे खून होता है, तो इस जगह पे जब इन्फेक्शन हो जाता है तब दांत में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, या फिर अगर इन्फेक्शन ज़्यादा है तो दांत के नीचे सूजन भी आ सकती है। तब ये जो अंदरूनी तीसरी परत है इसको पूरी तरह से साफ करना होता है। इसी परत को रूट कनाल बोलते हैं और इसी को साफ करने की जो प्रक्रिया है इसको Root Canal Treatment बोलते हैं। तो इसको साफ करने के लिए अलग-अलग मशीनों का उपयोग किया जाता है। इसको साफ करने के बाद जब दर्द पूरी तरह ख़त्म हो जाता है तब इस जो खाली जगह है, इस खाली जगह को फिर से भरा जाता है। दांत को फिर से ऊपर तक सीमेंट से पैक किया जाता है, भरा जाता है और फिर दांत को कट करके उसके ऊपर कैप लगाई जाती है। इस पूरी प्रक्रिया को Root Canal Treatment बोलते हैं। इस प्रक्रिया के लिए दो से तीन बार आपको क्लिनिक आना पड़ सकता है। अच्छा, ये Root Canal Treatment करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आपका दांत बच जाता है। देखिए, पहले के ज़माने में जब दांत में बहुत ज़्यादा सड़न लग जाती थी तो दांत को निकालना पड़ता था, लेकिन आज जब, जब सड़न लग जाती है दांत को तो रूट कनाल करके, यानी कि दांत को अंदर तक साफ करके उसको बचाया जा सकता है। अच्छे से चबाया हुआ खाना जल्दी पचता है। दांत न होने पे चबाने की प्रक्रिया कम होती है। खाना हम ऐसे ही खाते जाते हैं और पेट में एसिडिटी और कब्ज़ की बीमारियां शुरू होती हैं। तो इसी तरह Root Canal Treatment करके आप अपने दांतों को बचा सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।